नमस्कार, आप देख रहे हैं HS BIHAR, मैं हूं आदेश पुरी। अभी जो है लॉकडाउन चल रहा है और इस कारण बहुत सारे लोग जो हैं घरों में हैं। सरकार का भी आदेश था और घर में रहना भी चाहिए, लेकिन इस दौरान लोग जो हैं मोबाइल पे, लैपटॉप पे और टीवी पे ज़्यादा समय बिता रहे हैं, जिसके कारण अभी कितने हॉस्पिटल जो हैं वहाँ पर बहुत सारे ऐसे मरीज आ रहे हैं जो कि इन चीज़ों का प्रयोग ज़्यादा करने से उनकी आंखों पर प्रभाव पड़ा है, आंखें लाल हो गई है। इन सभी के लिए बात करने के लिए हमारे साथ हैं डॉक्टर शिशिर, जो कि एएसजी हॉस्पिटल जो है दिनकर गोलंबर उसमें कार्यरत हैं। इनसे बात करेंगे। डॉक्टर साहब, ये पहला प्रश्न है कि मोबाइल और जो लैपटॉप जो है हम लॉकडाउन में काफ़ी समय उसका इस्तेमाल किए हैं, आँख पर इसका कैसा प्रभाव पड़ता है और क्या करना चाहिए इसे बचने के लिए?
जी। देखिए, सबसे प्रथम हमें समझना ये ज़रूरी है कि मोबाइल और लैपटॉप से के यूज़ से हमारे आंखों में दिक्कत क्या हो रही है।
हम्म।
मेन एक होता है जो आप हम लोग भी सर्च करके ढूंढ सकते हैं, एक चीज़ है जिसे कहते हैं कंप्यूटर विजन सिंड्रोम।
हम्म।
ये चीज़ क्या है कि हमारे आँख में एक तरल पदार्थ जो आंसू है वो बनता है, वो प्राकृतिक रूप से हर किसी के आँख में बनता है।
हम्म।
वो आंसू का काम होता है हमारे आँखों को नम रखना, गीला रखना, ड्राइनेस से बचाना।
हम्म। जी जी। हम्म।
ये आंसू हमारे आँखों में कैसे फैलता है? जब हम लोग अपनी पलक झपकते हैं, जो ऑटोमेटिकली हम लोग झपकते रहते हैं, इससे जो आंसू हमारे आंखों में बनता है वो आंखों में स्प्रेड करता है, जिससे आंखों की जो सतह है वो गीली रहती है, नम रहती है, सूखती नहीं है, ड्राइनेस नहीं होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये पलक का झपकना इंपॉर्टेंट है। ये अगर हम कुछ नहीं कर रहे हो तो 15 से 20 बार हम एक मिनट में नॉर्मली अपने पलकों को झपकते हैं, जिससे जो आंसू बनता है वो आंखों में स्प्रेड होके आंखों को नम और गीला रखता है।
हम्म।
अब जब हम लोग कंटिन्यूसली मोबाइल या कंप्यूटर पे स्टेयर करते हैं तो सबकॉन्शियसली हम लोग ज़्यादा कंटिन्यूसली देखने की वजह से ये पलक झपकना घट जाता है, जिसकी वजह से हमारे आंखों में जो आंसू बन रहा है, जो उसका काम है वो कर नहीं पा रहा है, क्योंकि वो पूरे आंखों में फैल नहीं रहा है।
हम्म।
तो आंखें हमारी सूख जाती हैं।
हम्म।
लंबे समय तक मोबाइल कंप्यूटर यूज़ करते रहने से एक दो घंटे के बाद आंखों में चुभन, जलन होने लगता है। ये मेनली इसी वजह से हो रहा है क्योंकि जो हमारे में आंखों में नमी होनी चाहिए थी वो ख़त्म हो गई, क्योंकि जो आंसू बना वो फैला ही नहीं आंखों में।
हम्म। हम्म। अच्छा अच्छा।
तो इससे बचने के लिए अगर आप कंप्यूटर मोबाइल पे लंबे समय तक काम कर भी रहे हैं तो हर दस मिनट के बाद एक मिनट का एक ब्रेक ले लें, आँख को बंद रखें, आंखों को चारों तरफ घुमाएं, आधे मिनट का ब्रेक लें, और जब जब याद आए तो आंखों की थोड़ी पलकों को झपके, जिससे जो ड्राइनेस होता है मेनली कंटिन्यूसली स्टेयर करने की वजह से और ब्लिंकिंग घट जाने की वजह से वो ड्राइनेस ना हो।
हम्म। हम्म। अच्छा।
बाकी जितना हो सके अगर कंप्यूटर आप कंटिन्यूसली यूज़ कर रहे हैं तो उस पर एंटी ग्लेयर स्क्रीन लगाएं, जिससे थोड़ा सा उसकी लाइट का जो प्रभाव होना है वो कम पड़े। और बाकी ये चीज़ को ध्यान रखें कि जितना हो सकता है दस मिनट के बाद एक मिनट ब्रेक लेके आंख बंद रख के आंखों को चारों तरफ घुमाएं, जिससे ड्राइनेस आंख में नहीं हो। इसे कहते हैं कंप्यूटर विजन सिंड्रोम।
हम्म।
तो इसके बचने के लिए हम लोग यही सब सलाह देते हैं। और बाकी कुछ आई ड्रॉप्स आते हैं, लुब्रिकेटिंग आई ड्रॉप, वो भी आंसू के जैसे काम करते हैं, तो उसके लिए प्रिस्क्रिप्शन आप अपने डॉक्टर को दिखा करके ले सकते हैं अगर ड्राइनेस ज़्यादा हो गई है तो।
डॉक्टर साहब, बच्चे आजकल चश्मा लग जा रहे हैं और वो मोबाइल बहुत ज़्यादा देख रहे हैं, ऐसे में उनके रेटिना पर क्या प्रभाव पड़ रहा है?
जी। चश्मा लगना और बच्चों को लगना और मोबाइल देखना, इसमें एक रिलेशन है। कई बार चश्मा एक आँख की स्ट्रक्चरल दिक्कत की वजह से लगता है। किसी की आँख का बनावट अगर नॉर्मल से बड़ा है तो हम लोग अपने फिजिक्स में पढ़ते हैं एक चीज़ जिसे कहते हैं किर, जो लाइट की किरणें होती हैं वो लेंस से रिफ्रैक्ट करके कहीं पहुंचती हैं, तो वो आँख की साइज़ अगर बड़ी है तो उस किरणों को जहाँ रेटिना पे पहुंचना है उससे उस पर नहीं पहुंच के उससे आगे रुक जा रहा है। तो इस ये स्ट्रक्चरल बनावट की दिक्कत है। अमूमन किसी वजह से चश्मा लग रहा है ऐसा नहीं है, ये किसी की अगर आंख में स्ट्रक्चरल बनावट में दिक्कत है किसी बच्चे को तो उसको चश्मे का नंबर का ज़रूरत पड़ता है।
हम्म।
अब रही बात कि बोलते हैं माँ बाप की बच्चा जो है टीवी देखने लगा उसको चश्मा लग गया। अब इसको समझना ये ज़रूरी है कि जो बच्चे को स्ट्रक्चरल बनावट की दिक्कत है, जिस, जिसको चश्मे की ज़रूरत है, और अगर वो चश्मा नहीं लगा रहा है तो उसको दूर की चीज़ें धुंधली दिख रही हैं, तो वो टीवी देखने के लिए पास जा रहा है, उसको देखना तो है, उसको परेशानी हो रही है, इसलिए वो टीवी देखने के लिए पास जा रहा है।
हम्म। हम्म।
तो उससे ये नहीं बोले कि तुम टीवी देखने के लिए पास जा रहे हो तुम्हारा चश्मा लग गया, पहले ये समझे कि वो पास क्यों गया।
हम्म।
दूसरी बात कि हाँ, छोटे बच्चों को टीवी, कंप्यूटर, मोबाइल जितना हो सके अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि हम लोग ये पाते हैं कि जब ये छोटे बच्चे 18 साल की उम्र तक होते हैं तब तक उनकी आँख के बनावट में बदलाव होता है। तो जो बच्चे आउटडोर एक्टिविटी में, बाहर के खेल धूप में ध्यान देते हैं, उनको चश्मे का नंबर यूजुअली कम लगता है। और देखते होंगे जो पढ़ाई लिखाई करने में अव्वल रहते हैं या टीवी, कंप्यूटर, मोबाइल पर रहते हैं, उनको चश्मा ज़्यादा लगता है।
हम्म।
वो एक रिलेशन है कि जो नज़दीक का काम ज़्यादा करते हैं उनके चश्मे का नंबर ज़्यादा चेंज होता है।
हम्म।
तो पढ़ाई लिखाई को तो अवॉइड कर नहीं सकते हैं, तो छोटे बच्चों को डिस्करेज करें कि टीवी, कंप्यूटर, मोबाइल थोड़ा कम देखो, ये अपने तरफ से। लेकिन अगर छोटा बच्चा टीवी, कंप्यूटर, मोबाइल बहुत नज़दीक जाके देख रहा है तो पहले ये भी समझे कि ज़रूर उसके आँख में कोई ना कोई दिक्कत है कि उसको दूर से नहीं दिख रहा है, तो इस बात को इग्नोर भी नहीं करना है।
हम्म।
तो फिर आप डॉक्टर से मिले भी, समझ रहे हैं, ये नहीं बोल रहा हूँ कि आप उसको बच्चे को देखने दें, लेकिन ये समझे कि वो क्यों जा रहा है, वो शायद कम देख रहा है इसलिए वो करीब जा रहा है।
जी जी जी। हम्म। हम्म।
और दूसरी बात जो रेटिना से संबंधित आपने कहा, जिन बच्चों को माइनस का नंबर होता है उनको यूजुअली दूर का कम दिखता है, उनको चश्मे की ज़रूरत होती है, तो जो चश्मे की ज़रूरत है होती है वो तो लगाना ही है, लेकिन ऐसे बच्चों का रेटिना भी कभी-कभी चेकअप होते रहना रूटीनली ज़रूरी है, उसमें कोई परेशानी है कि नहीं ये पता लग सके।
डॉक्टर साहब, कोरोना का समय चल रहा है और जैसा कि अभी तक स्टडी में बताया गया है कि नाक, मुंह और आँख से कोरोना के वायरस का प्रवेश होता है, क्या बचने के उपाय हो सकते हैं और कैसे इसे बचा जाए?
जी। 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 तो अगर आप खुद ही बोल रहे हैं कि आपको ही ये बात पता है और सबको ये बात पता है कि आँख, मुंह, नाक से वायरस जा रहा है, नाक और मुंह ढकने के लिए हमें रेगुलरली मास्क लगाना चाहिए।
हम्म।
और मास्क लगाना ही नहीं, मास्क लगाने के एटिकेट को फॉलो करना।
हम्म।
मास्क अगर हम लगा रहे हैं तो ये समझना कि ये मास्क हम क्यों लगा रहे हैं, ताकि हमें बाहर से जो हमारे नाक में और मुंह में और इनफैक्ट आँख में भी, आँख में भी म्यूकस मेम्ब्रेन एक चीज़ होती है जहाँ से वायरस प्रवेश कर सकता है, तो हम अपने मास्क को कम से कम अपने हाथों से छुएं।
हम्म।
हमारे हाथ बहुत जगह टच होते हैं जहाँ पर कोई इन्फेक्शन हो सकता है, तो वो अगर हमारे हाथ में है तो संभावना कम है कि वो हमारे शरीर में प्रवेश करेगा हमारे चमड़े के थ्रू।
हम्म।
लेकिन अगर यही हाथ से हम अपना मुंह छू रहे हैं, नाक छू रहे हैं, जो कि मास्क बचा सकता है, लेकिन फिर भी हमें अपने मास्क को भी बार बार नहीं छूना चाहिए हाथों से।
हम्म
मास्क लगाए हुए हैं तो हाथ अगर आपने कभी धोया, सैनिटाइज किया तो ही उसे छुएं उतारें। एक तो अवॉइड करें, अगर आप पब्लिक प्लेस में हैं तो मास्क को हटाना ही अवॉइड करें बार बार।
हम्म
दूसरी बात, आँखों में अगर आप ऐसे किसी जगह पर हैं जहां आपको लगता है कि इन्फेक्शन का सरफेसेस पे इन्फेक्शन का रिस्क है, तो आप आंखों में भी कोई प्रोटेक्टिव गॉगल पहने, जिससे अगर आपकी हाथ बाय द वे आंखों पे जाती है तो उससे भी कुछ प्रोटेक्शन हो। और अवॉइड करें आँख को, मुंह को और नाक को अपने हाथों से छूना अवॉइड करें, क्योंकि हमारे हाथ अनचाहे रूप से भी बहुत सारी चीज़ों को छूते रहते हैं। तो वो अगर हमारे शरीर में प्रवेश करेगा कैसे, अगर हम उसे इनएडवर्टेंटली अपनी नाक, आँख, मुंह को छूते रहेंगे, तो ये सब हैबिट्स से अगर हम बचेंगे तो अपने आप ही जो इन्फेक्शन का रिस्क है वो घटते जाएगा। और प्लस मास्क लगाना है तो मास्क लगाने के एटिकेट को फॉलो करना है। एटिकेट से मतलब हुआ कि उसे रेगुलरली लगाना है, ये नहीं कि कभी गले पे लटकाए हुए हैं। कई बार लोगों को देखते हैं गले पे लटकाए हुए हैं, कई बार देखते हैं कि उसे अपने हाथ से छू रहे हैं, कई बार अपने आंखों को हाथ से छू रहे हैं। तो इन सब चीज़ों को हमें बचना है। बीच बीच में हाथ धोना तो रेगुलरली सही बात है, आपने हाथ धोया तो साबुन से पाया जाता है कि आप रेगुलर नॉर्मल सोप वाटर से अगर हाथ धोते हैं तो कई सारे जितने जीवाणु, वायरस, बैक्टीरिया हैं वो यूजुअली उससे डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। तो अपने हाथ अपने हाथों को बीच बीच में साबुन से धोते रहना है। अगर सैनिटाइज़र उपलब्ध है तो बीच बीच में सैनिटाइजेशन, उसके लिए सैनिटाइज़र यूज़ करना है। और आंखों को, मुंह को, चेहरे को नहीं छूना है। मास्क लगाना है, रेगुलरली लगाना है। मास्क समय समय पे बदलना है, एक ही मास्क को हमेशा नहीं लगाना है।
जी जी। तो ये थे हमारे साथ डॉक्टर शिखर, जो कि A S G eye hospital Dinkar Golambar के। उन्होंने बताया, टिप्स दिया कि आंखों को कैसे अपने संभाल के रखना है, बच्चों को और बड़ों को, और जो मोबाइल, कंप्यूटर और टीवी है उससे उतना नज़दीकी नहीं बनाना है जितना हमने लॉकडाउन के समय में बनाया। इससे दूरी बनाना आवश्यक है अपने आंखों के लिए। तो इस वीडियो में इतना ही। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।